Hi friends, hope you all are doing well. आज मैं बात करूंगी guava यानी कि amrood के बारे में। ये काफ़ी कॉमन फ्रूट है हम हम इंडियंस के बीच में और I think सभी लोग इसे खाते हैं और इतना कॉमनली लेते हैं कि इसको टेकन फॉर ग्रांटेड लेते हैं कि ठीक है, हाँ बस उनको ये पता है कि आम तौर पे लोगों को यही पता है कि guava जो है वो डाइजेशन में काफ़ी हेल्पफुल है। लेकिन यकीन मानिए ये बहुत अच्छा फ्रूट है और काफ़ी चीप है, मतलब हर कोई इसे अफोर्ड कर सकता है और इसके बहुत सारे benefits ले सकता है। सबसे पहले बात करेंगे, क्योंकि मेरा चैनल ज़्यादातर मैं स्किन पे फोकस करती हूँ, तो ये स्किन के लिए काफ़ी बेनिफिशियल है क्योंकि इसमें विटामिन सी, विटामिन ए और एंटीऑक्सीडेंट्स बहुत अच्छी क्वांटिटी में हैं जो कि फ्री रेडिकल से फाइट करते हैं। आपके wrinkles, fine lines, dark spots सबके लिए ये काफ़ी हेल्पफुल फ्रूट है। और एंटीऑक्सीडेंट्स अगेन I said कि ये फ्री रेडिकल से फाइट करता है, तो डेड स्किन को रिमूव करने में, डेड सेल को रिमूव करने में बहुत हेल्पफुल है और आपकी स्किन की इम्यूनिटी को बढ़ाता है। इसमें 80% वाटर होता है, तो आपके स्किन के हाइड्रेशन के लिए ये काफ़ी अच्छा फ्रूट है। आपकी स्किन के ग्लो को बरकरार रखता है और आपकी स्किन को यूथफुल और चार्मिंग बनाता है। दूसरा हम बात करेंगे हार्ट हेल्थ के लिए ये कैसे हेल्पफुल है, क्योंकि इसमें सोडियम और पोटेशियम दोनों ही मिनरल अच्छी क्वांटिटी में मिलते हैं और ये दोनों ही मिनरल जो हैं वो आपके ब्लड प्रेशर को नॉर्मल रखने में बहुत ज़्यादा कारगर हैं। और ब्लड प्रेशर अगर नॉर्मल रहेगा तो आपका हार्ट जो है वो हेल्दी रहेगा। दूसरा, ये कल ब्लड कोलेस्ट्रॉल को नॉर्मल रखता है, मेंटेन रखता है, गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाता है, बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। दोनों ही चीज़ें हार्ट हेल्थ को इम्प्रूव करती हैं और आपका हार्ट जो है वो हेल्दी रहता है। Guava कैंसर के रिस्क से आपको बचाता है, ख़ास तौर पे प्रोस्टेट और जो ब्रेस्ट कैंसर होता है उसमें ये काफ़ी हेल्पफुल है। इसमें अच्छी क्वांटिटी में एंटीऑक्सीडेंट हैं, विटामिन सी हैं जो कि फ्री रेडिकल से फाइट करते हैं, कैंसरस सेल को जो है रिमूव करते हैं, होने ही नहीं देते, उनका प्रोडक्शन ही नहीं होने देते। तो इसके लिए guava अगर आप रेगुलरली अपनी डाइट में ले रहे हैं तो आप कैंसर के रिस्क से बचे रहेंगे। Guava है वो आपके weight loss और शुगर को कंट्रोल करने में काफ़ी हेल्पफुल है because इसमें एक अच्छी क्वांटिटी में फ़ाइबर होते हैं। तो guava अगर आप रोज़ रेगुलरली खा रहे हैं 100 ग्राम के आसपास, तो वो आपके पेट में काफ़ी देर तक रहता है, इसलिए आपको भूख कम लगती है। और दूसरा, ये जो इससे इसको खाने से, क्योंकि it is low on glycemic index, तो आप इसको जब खाते हैं तो शुगर एकदम से ब्लड में नहीं बढ़ती है। तो डायबिटिक्स के लिए ये बहुत अच्छा फ्रूट है, diabetes को कंट्रोल करने के लिए ये एक बहुत अच्छा फ्रूट है। Guava stress बस्टर है क्योंकि इसमें होता है मैग्नीशियम। मैग्नीशियम जो होता है वो आपकी नर्व्स और मसल्स को रिलैक्स करता है। तो अगर आप जब एक्सरसाइज करते हैं, ख़ास तौर पे जो एक्सरसाइज करने वाले लोग हैं, या जो रेगुलर जिम जाने वाले लोग हैं, अगर वो इसको अपनी डाइट में लेंगे तो उनकी जो परफॉर्मेंस है एक तो उसमें काफ़ी इम्प्रूवमेंट होगा, दूसरा उनको जो टायर्ड फील करते हैं ड्यूरिंग एक्सरसाइज वो आ, ये वाली प्रॉब्लम जो है वो इसको कंटिन्यूसली अपनी डाइट में लेने से सॉर्ट आउट हो जाएगी। ये मैंने बीट रूट के लिए भी आपको बोला था कि बीट रूट खाने से भी, जब आप बीट रूट खाते हैं तो उससे ऑक्सीजन की सप्लाई बॉडी में अच्छी होती है और जो आपका स्टैमिना होता है वो बढ़ता है। तो guava भी वही काम दूसरे तरीके से करता है क्योंकि इसमें मैग्नीशियम होता है, तो magnesium is relaxes your muscle and nerves. इसमें होता है मैंगनीज़। मैंगनीज़ जो होता है, जो आप खाना खाते हैं उसमें जो न्यूट्री न्यूट्रिएंट्स होते हैं उनको एब्जॉर्ब करने में मदद करता है। जो भी खाना आप, जैसे हम कहते हैं ना कि हमें खाना खाते हैं लेकिन हमें उतना फ़ायदा नहीं होता, तो इसमें जो मैंगनीज़ मिनरल है वो इसीलिए होता है कि आप जो भी खा रहे हैं वो उसको न्यूट्रिशन जो है उसको एब्जॉर्ब करने में हेल्पफुल होता है। एक चीज़ जो हम सबको पता है कि guava जो है वो आपके डाइजेशन में काफ़ी हेल्पफुल है क्योंकि इसमें obviously it is high on fibre और उसके जो सीड्स होते हैं वो भी काफ़ी हेल्पफुल होते हैं आपके बोल मूवमेंट के लिए। तो guava जो है वो डाइजेशन में तो हेल्प करता है और जिनको कॉन्स्टिपेशन का प्रॉब्लम है अगर वो रेगुलरली अपनी डाइट में guava लें तो कॉन्स्टिपेशन का इशू भी दूर हो जाएगा। तो it is good for digestion, it is good for your heart, it is good for your muscles, it is good to absorb, to get full nutrition from your food, it is good for your skin. Nutrition की बात करूँ तो इसमें vitamin A, C, E, K and vitamin B पाया जाता है। अगर मिनरल्स की बात करें तो इसमें है पोटेशियम, सोडियम, मैग्नीशियम, मैग्नीज और जिंक में है बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट, जिसमें कि ख़ास तौर पे जो मेन एंटीऑक्सीडेंट है वो है लाइकोपीन और कैरोटीन, और इसके अलावा भी इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं। तो ये एक तरीके से कंप्लीट फ्रूट हो गया अगर न्यूट्रिशन के लिहाज से देखा जाए। फोलेट जो इसमें पाया जाता है वो भी काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में पाया जाता है और ख़ास तौर पे उन लोगों को जिनको फर्टिलिटी इश्यूज़ हैं उनके लिए ये काफ़ी अच्छा है। फोलेट जो है वो प्रोडक्शन में काफ़ी हेल्प करता है, ये डीएनए आरएनए के प्रोडक्शन में हेल्प करता है, डब्ल्यूबीसी आरबीसी जो white blood cells and red blood cells हैं उनके प्रोडक्शन में हेल्प करता है, कार्बोहाइड्रेट को एनर्जी में चेंज करता है। तो इस तरीके से मुझे तो ये बिल्कुल ही एक superfruit लग रहा है, एक मिराकुलस फ्रूट लग रहा है जो आपको रेगुलरली खाना चाहिए। अब आप इसकी जो एक तो मुझे तो guava का टेस्ट और स्मेल दोनों ही काफ़ी पसंद हैं और अगर आप इसको रेगुलरली डाइट में लें, एक तो होता है ना हाँ हम guava खाते हैं, हम ये भी खाते हैं, हम वो भी खाते हैं, लेकिन आप कितना रेगुलर होके खाते हैं, कितना उसको फॉलो कर रहे हैं, कितना परसिस्टेंट हैं उस चीज़ को लेकर के, कितने आ, कितने उसकी रिस्पेक्ट कर रहे हैं उस फ्रूट की, ये भी मैटर करता है आपको वो फ्रूट कितना हेल्पफुल है, हेल्प कर रहा है आपकी बॉडी में।
तो आप जो भी खाते हैं एक तो उसको रेगुलर होकर खाइए। अगर आप किसी चीज़ के लिए खा रहे हैं स्पेसिफिकली, जैसे मैं अपनी स्किन के लिए खाती हूँ या weight loss के लिए खाती हूँ, एक तो मुझे वो सोच के वो चीज़ खानी चाहिए, दूसरा मुझे उस चीज़ के लिए रेगुलर होना चाहिए कि मुझे ये चीज़ कैसे भी करके अपनी डाइट में लेनी ही लेनी है। ये नहीं कि मैंने दो दिन खाया फिर छोड़ दिया, वो नहीं करना है, तो आपको इसका फ़ायदा नहीं होगा। वो चीज़ रेगुलरली आपकी बॉडी में जानी चाहिए। हम जब भी कोई मेडिसिन भी लेते हैं तो उसका एक रेगुलर एक कोर्स होता है जिसको हमें पूरा करना होता है। तो ये फूड है, ये मेडिसिन नहीं, ये फूड है, इसको आपको रेगुलरली अपनी डाइट में लेना होगा। जब आप रेगुलरली इसे अपनी डाइट में लोगे तो इसके काफ़ी सारे फ़ायदे आपको होंगे। और जैसे मैंने शुरू में भी बोला था वीडियो में कि ये काफ़ी चीप फ्रूट है जो हर कोई अफोर्ड कर सकता है, तो आप कोई भी इसको खा सकता है, कोई महंगी चीज़ नहीं है। Anybody can afford it and eat it. As I said कि इसमें विटामिन ए बहुत अच्छी क्वांटिटी में है और ये आइज़ के लिए बहुत अच्छा विटामिन होता है। कैटरेक्ट और मस्कुलर डीजनरेशन को प्रिवेंट करने में ये विटामिन काफ़ी हेल्पफुल है। Guava को आप रेगुलरली खाइए और जब आप रेगुलरली खाएंगे तो इसका फ़ायदा आपको होगा। अब आप जैसे चार दिन छोड़ के एक दिन खा रहे हैं, थोड़ा सा खा रहे हैं, उसकी क्वांटिटी डिसाइड कर लीजिए, जैसे सौ ग्राम, अस्सी ग्राम इतना guava आप रोज़ खाइए, कम से कम एक महीना इसे रेगुलरली खाइए और तब आपको लगेगा कि हाँ मेरे अंदर ये चेंजेस आ रहे हैं। अपनी डाइट को बैलेंस रखिए, ये नहीं कि अब एक फ्रूट के पीछे ही आप लग गए, अपनी डाइट को भी बैलेंस रखिए, उसमें ये फ्रूट भी ऐड करिए, तो आपको बहुत जगह इसका जो मैंने अभी फ़ायदे बताए हैं सारे फ़ायदे देखने को मिलेंगे। आज के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखिए, बाय।